एक बार की बात है बीरबल दरबार में मौजूद नहीं थे इसी बात का फाइदा उठा कर कुछ मंत्री गण बीरबल के खिलाफ महाराज अकबर के कान भरने लगे उनमें से एक कहने लगा महाराज आप केवल बीरबल को ही हर जिम मेदारी देते हैं और हर काम में उनहीं की सलाह ली जाती है इसका मतलब यह है कि आप हमें आयोग्य समझते हैं मगर ऐसा नहीं है हम भी बीरबल जितने ही योग्य हैं महाराज को बीरबल बहुत प्रियत है वो उनके खिलाफ कुछ नहीं सुनना चाहते थे लेकिन उन्होंने मंत्री गणों को निराशन करने के लिए एक समाधान निकाला उन्होंने उनसे कहा मैं तुम सभी से एक प्रश्न का जवाब चाहता हूं मगर ध्यान रहे कि अगर तुम लोग इसका जवाब न दे पाए तो तुम सबको फासी की सजा सुनाई जाएगी दर्बारियों ने जिजखकर महाराज से कहा ठ, ठीक है महाराज हमें आपकी ये शर्थ मंजूर है लेकिन पहले आप प्रश्न तो पूछिए महाराज ने कहा दुनिया की सबसे बड़ी चीज क्या है ये सवाल सुनकर सभी मंत्रीगर्ण एक दूसरे का मूह ताकने लगे महाराज ने उनकी ये स्थिती देख कर कहा याद रहे कि इस प्रश्न का उत्तर सटीक होना चाहिए मुझे कोई भी अटपटा सा जवाब नहीं चाहिए इस पर मंत्रीगर्णों ने राजा से इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए कुछ दिनों की मुहलत मांगी राजा भी इस बात के लिए तैयार धो गए महल से बाहर निकल कर सभी मंत्रीगर्ण इस प्रश्न का उत्तर ढूंडने लगे पहले ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी चीज भगवान है तो दूसरा कहने लगा कि दुनिया की सबसे बड़ी चीज भूक है तीसरे ने दोनों के जवाब को नकार दिया और कहा कि भगवान कोई चीज नहीं है और भूक को भी बरदाश्ट किया जा सकता है इसलिए राजा के प्रश्न का उत्तर इन दोनों में से कोई नहीं है धीरे धीरे समय बीटता गया और मोहलत में लिए गए सभी दिन भी गुजर गए फिर भी राजा द्वारा पूछे गए प्रश्न का जवाब न मिलने पर सभी मंत्रीगनों को अपनी जान की फिक्र सताने लगी कोई अन्य उपाए न मिलने पर वो सभी बीरबल के पास पहुँचे और उन्हें अपनी पूरी कहानी सुनाई बीरबल पहले से ही इस बात से परिचित थे उन्होंने उनसे कहा मैं तुम्हारी जान बचा सकता हूँ लेकिन तुम्हें वही करना होगा जैसा मैं कहूँ सभी बीरबल की बात पर राजी हो गए अगले ही दिन बीरबल ने एक पालकी का इंतजाम करवाया उन्होंने दो मंत्रीगनों को पालकी उठाने का काम दिया तीसरे से अपना हुक का पकड़वाया और चौथे से अपने जूते उठवाये वस्वयम पालकी में बैठ गए फिर उन सभी को राजा के महल की ओर चलने का इशारा दिया जब सभी वीरबल को लेकर दरबार में पहँचे तो महाराज इस मंजर को देख कर हैरान थे इस से पहले की वो वीरबल से कुछ पूचते वीरबल खुद ही राजा से बोले महाराज दुनिया की सबसे बड़ी चीज गरज होती है अपनी गरज के कारण ही ये सब मेरी पालकी को उठा कर यहां तक ले आए हैं यह सुन महाराज मुस्कुराए बिना न रह सके और सभी मंत्रीगन शरम के मारे सिर जुकाए खड़े रहे कहानी से सीख इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी की योग्यता से जलना नहीं चाहिए बल्कि उससे सीख लेकर खुद को भी बहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए